हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छी तरह अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे class six Pearson IIT foundation के mathematics का एक chapter percentages and their applications के कंपटीशन विंग के लेवल वन के क्वेश्चंस को। तो सीधे शुरू करते हैं। टोटल, अ, मेरे एडिशन में जो किताब है, मेरे पास जो बुक है, उसमें आठ क्वेश्चंस हैं। तो सीधे शुरू करते हैं, है ना? आपको परसेंटेज के बारे में थोड़ा सा मैं फील भी दिलाने की कोशिश करूंगा कि क्या है ये। द फर्स्ट प्रॉब्लम सेज, बच्चों बहुत ही आसान, फाइव परसेंट ऑफ फाइव हंड्रेड क्या होगा? पहले समझे क्वेश्चन को, ज़रूरी नहीं है कि एकदम आप जो ट्रेडिशनल वे है वही आप इस्तेमाल करें। मतलब क्या है, फाइव परसेंट का मतलब हो गया सौ रुपये अगर आपके पास होते उसका पाँच रुपया, सौ आम होते उसका पाँच आम, यूनिफॉर्म आम होना चाहिए, सारे आम एक किस्म का या जो भी हो। आपके पास सौ रुपये हैं, पाँच रुपये, दो सौ दस, तीन सौ पंद्रह, चार सौ बीस, पाँच सौ पच्चीस, मतलब हंड्रेड रुपीज़ में पाँच रुपीज़, तो टू हंड्रेड रुपीज़ में कितना हो जाएगा टेन, थ्री हंड्रेड में क्या हो जाएगा फिफ्टीन, फोर हंड्रेड में क्या हो जाएगा ट्वेंटी, फाइव हंड्रेड में ट्वेंटी फाइव। इसी को बनाने का तरीका है five by hundred into five hundred, simple, cancel हो गया, कितना आया ट्वेंटी फाइव। तो सिंपली सौ में पाँच तो पाँच सौ में पच्चीस, सिंपल। हंड्रेड का फाइव टाइम्स फाइव हंड्रेड तो फाइव का फाइव टाइम्स ट्वेंटी फाइव, बहुत simple. Next, seventy five percent of one, एक का सेवेंटी फाइव, क्या मतलब हुआ इसका कि एक के कितने टुकड़े करेंगे आप, सौ टुकड़े, तो कितना कितना होगा उसका सेवेंटी फाइव परसेंट मतलब पॉइंट सेवन फाइव होगा, पॉइंट, समझ रहे हैं आप, मतलब ये हो जाएगा, इसके अकॉर्डिंग किया जाए तो seventy five by hundred into one, तो ये हो जाएगा seventy five by hundred, twenty five three seventy five, twenty five four, कितना आया थ्री बाई फोर, यह आएगा zero point seven five. Seventy five percent of one मतलब सौ में पचहत्तर, तो चार में कितना होगा तीन। मतलब ये समझ सकते हैं कि हंड्रेड का अगर आप चार टुकड़ा करें तो twenty five, twenty five, twenty five, twenty five, इसका तीन टुकड़ा। तो एक के चार टुकड़े, चार के अगर हम कितने टुकड़े करें, चार टुकड़े करें तो एक दो तीन चार, तो इसका तीन टुकड़ा थ्री बाई फोर या पॉइंट सेवन फाइव। तो ये फ्रैक्शन हो गया, ये डेसिमल हो गया और ये परसेंटेज हो गया। तो कई तरीके से हम चीज़ों को लिख सकते हैं। आई थिंक आपको बात समझ आ रही होगी। I am trying my best to give you the feeling of percentage. Okay, next, one by five of x is, third number कह रहा है one by five of x is कितना परसेंट ऑफ एक्स।
एक बात बताइए, वन बाई फाइव एक्स का मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हो गया one by five into x, that is ये एक्स बाई फाइव हुआ, एक्स के पांच टुकड़े की, पांच के एक्स टुकड़े की, है ना। आ, मैं सही कह रहा हूँ? मतलब समझ रहे हैं आप, ये एक्स बाई फाइव है, वन फिफ्थ ऑफ एक्स जो भी है उसका वन फिफ्थ एक्स के पांच टुकड़े किए, ये सही है। तो वन फिफ्थ हम ले रहे हैं उसका, क्या ले रहे हैं? वन फिफ्थ, तो वन फिफ्थ ले रहे हैं। और टोटल कितना है हमारे पास? एक्स। तो अगर हंड्रेड की बात करें, इसके अगर हम पांच टुकड़े करें तो क्या होगा? Twenty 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 twenty, एक टुकड़ा that is twenty, that is twenty percent हुआ। निकालने का क्या तरीका है? तो इसका तरीका निकालने का ये है, एक्स बाई फाइव हो गया हमारा जो है, टोटल कितना है एक्स इंटू क्या होगा hundred, x x cancel, that is one by five into hundred. मेरे पास जो आया ट्वेंटी हंड्रेड में आया, तो इसको बोलेंगे ट्वेंटी परसेंट। या यूं समझें कि हंड्रेड के पांच टुकड़े करें, उसका एक टुकड़ा। क्लियर है बच्चों? आई थिंक आपको बात समझ आई। चलें आगे, चलिए थर्ड हो गया, आते हैं फोर्थ में। 0.25, जैसे 0.75 का मतलब क्या हो गया, 100 में 75, पॉइंट के बाद दो डिजिट्स हैं तो ये 100 होगा, एक डिजिट होता तो 10 होता। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 0.25 is equal to, 0.25 is equal to कितना percent of x, 0.25 of x. वही सिंपल सी बात है, पॉइंट फाइव वन हंड्रेड में twenty five, zero point two five of x, इसका मतलब हो गया twenty five out of hundred into x. तो कितना परसेंट हुआ, ट्वेंटी फाइव आउट ऑफ हंड्रेड, यही तो ट्वेंटी फाइव परसेंट है, that is twenty five percent of x. Simple, तो आंसर होगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। ओके, काफ़ी आसान क्वेश्चन था। या आपको निकालना है दूसरे मेथड से तो आप क्या करें, ये हो गया हमारा twenty five x by hundred, total कितना है हमारे पास एक्स, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, x x cancel, hundred hundred cancel, कितना है ट्वेंटी फाइव ही आया, दैट इज ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो जब भी परसेंटेज निकालना हो तो जो वैल्यू है वो ले लें बटे टोटल इंटू हंड्रेड, आपको मैं क्या मिलेगा, परसेंटेज में मिल जाएगा। Sixty percent is equal to, sixty percent मतलब क्या, sixty out of hundred, simple. तो ये हो गया हमारा परसेंटेज में। अगर इसको लिखते हैं ज़ीरो पॉइंट सिक्स ज़ीरो या ज़ीरो पॉइंट सिक्स ओनली, हंड्रेड में सिक्सटी बोले या दस में छः बोले, तो ये हो गया decimal format, zero zero cancel, three two ज़ा सिक्स, और टू फाइव कितना है, थ्री बाई फाइव। तो ये हो गया हमारा फ्रैक्शन, ये फ्रैक्शन हो गया, ये परसेंटेज हो गया, ये डेसिमल हो गया, जो चाहें आप करें, ठीक है। तो ये आसान क्वेश्चंस थे। आते हैं अब प्रॉब्लम नंबर सिक्स में, सिक्स सेवन एट थोड़ा सा भाषा वाला क्वेश्चन है, मतलब उसमें कुछ लैंग्वेज है, कुछ वर्ड्स हैं, उसको हम समझेंगे क्या कह रहा है। आसान ही है। The cost price of a car is rupees इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख छः लाख। कार का कॉस्ट प्राइस छः लाख है। हम्म, क्या कर दिया, six zero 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 zero, इकाई नहीं सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, रुपीज़ छः लाख। और क्या बोल रहा है, the car is sold for rupees five lakh forty thousand. तो बेच दिया होगा, पहले चला लिया कुछ <laughs> जो भी हुआ उसके बाद बेच दिया। अब चूँकि सेकंड हैंड जब बेचेंगे आप, ख़रीद के आप चला लेंगे कुछ, तो आप जब बेचेंगे तो कुछ कम प्राइस मिलेगा। अक्सर ऐसा होता है, कभी-कभी शायद कुछ और हो जाए, लेकिन अक्सर ऐसा होगा कि आपको लॉस ही होगा। पहला वाला बोला है, मतलब चार ऑप्शन जिसमें बताना है कि क्या होगा। तो सबसे पहले देख रहे हैं लॉस होगा कि प्रॉफिट होगा। तो बताइए, बेचा कम दाम में, सेल प्राइस ज़्यादा है कॉस्ट प्राइस से, तो ये इम्प्लाई कर रहा है क्या हुआ होगा, लॉस हुआ होगा। तो लॉस हो गया हमारा cost price minus sale price. Cost price कितना है, छः लाख माइनस पाँच लाख चालीस हज़ार, कितना हो गया, सिक्सटी थाउजेंड का लॉस हुआ, साठ हज़ार का लॉस हुआ। क्योंकि अब परसेंटेज में बोला है, ये तो क्लियर हो गया कि लॉस ही होगा। तो परसेंटेज लॉस, तो जब भी परसेंटेज निकालना मैंने क्या कहा, आपको लेना है वो जिसका लॉस, मतलब जो चीज़ लेना है तो वो लॉस बटे हमारा बेस प्राइस कौन है, कॉस्ट प्राइस, तो lost by cost price into hundred, simple. क्योंकि कॉस्ट प्राइस के बेस पे हम परसेंटेज निकालेंगे ना, सेल प्राइस के बेस पे नहीं, कॉस्ट प्राइस के बेस पे। तो लॉस कितना है, सिक्सटी थाउजेंड, कॉस्ट प्राइस छः लाख इंटू हंड्रेड, तीन ज़ीरो तीन ज़ीरो कैंसिल, एक ज़ीरो एक ज़ीरो कैंसिल, एक ज़ीरो और कैंसिल, कितना सिक्स सिक्स कैंसिल, कितना हुआ ten percent. That is answer होगा हमारा टेन परसेंट लॉस। तो टेन परसेंट लॉस हमारा option A correct. I think आपको बात समझ आई होगी। तो ये प्रॉब्लम नंबर सिक्स था, है ना। तो लॉस परसेंटेज का formula lost by cost price into hundred, loss by cost price into hundred. और अगर प्रॉफिट निकलता तो प्रॉफिट परसेंटेज का फॉर्मूला होता profit by cost price into hundred. तो कॉस्ट प्राइस के बेस पे सारी बात है। कॉस्ट प्राइस अगर पूरा का पूरा जितना कॉस्ट प्राइस है उतना ही लॉस होता, जीरो में बेचा तो हंड्रेड परसेंट लॉस होता, तो एक में कितना होता हंड्रेड बाई सी पी। अब लॉस जितना भी हुआ उसको मल्टीप्लाई कर देंगे hundred by cost price into loss, loss by cost price into hundred, है ना। इस तरह profit by cost price into hundred होगा।
आते हैं प्रॉब्लम नंबर सेवन में बच्चों, क्या कह रहा है? In a toy shop there are 500 balls of which 125 are blue. 500 balls हैं, 125 ब्लू बॉल्स हैं, 150 आर रेड, 150 रेड कलर के बॉल्स हैं, एंड रिमेनिंग आर येलो। तो येलो कितना होगा रिमेनिंग, ये 500 टोटल था, उससे घट जाएगा कौन कौन, 125 और 150, दैट इज 500 माइनस पाँच, पाँच दो सात, इतना टू सेवेंटी फाइव, दो सौ पच्चीस पीले कलर के बॉल्स हैं। तो कह रहा है what percentage of the balls in the shop are yellow. तो परसेंटेज येलो कलर की अगर हम निकालें तो येलो के कितने आए 225, टोटल कितने हैं बच्चों 500, 500 का 500 अगर येलो होता तो 100% होता, ऐसे ही समझ जाए, 500 का 500 होता तो 100% होता, तो एक होता तो 100 बाई 500, कितना का निकालना 225 का, तो 100 बाई 500 इंटू 225, इससे भी वही आंसर आएगा। ये यूनिटरी मेथड हो गया, या यूँ समझे कि जो आप निकालेंगे इसका परसेंटेज वो वाला वैल्यू बटे टोटल इंटू 100, हंड्रेड फाइव ज़ा फाइव हंड्रेड, पाँच दूना पाँच चौक बीस, पाँच पंजा पच्चीस, फोर्टी फाइव परसेंट बॉल्स पीले कलर के हैं। Am I right? Yes I am right. उतार लें बच्चों, आसान प्रॉब्लम था, लेकिन मैं चाह रहा हूं कि आपको ज़रा सा प्रॉब्लम को करते करते आपको उसका फील भी आने लगे कि किस तरीके से आता है, है ना बच्चों? बहुत बढ़िया। Last problem for today. The problem is an article is sold at discount of 25%. तो डिस्काउंट दे रहा है कितना? 25%। डिस्काउंट किसमें मिलता है? आपका जो आप दुकान में जाते हैं उसमें जो लिखा हुआ रहता है जो प्राइस, जिसको मार्क्ड प्राइस कहते हैं, फाइंड द मार्क्ड प्राइस, और ऐसा ही बोला है मार्क्ड प्राइस निकालना है। If it's selling price is 1200, selling price rupees 1200, तो मार्क्ड प्राइस को एक्स मान लें या मार्क्ड प्राइस रहने दें। तो जो मार्क्ड प्राइस है उसमें 25% डिस्काउंट है, मतलब बेचा कितना में 75% में जितना लिखा हुआ उससे, तो marked price minus 25% of marked price is equal to कितना 1200, यही ना सेल इतना ही में बेचा है। तो मार्क्ड प्राइस या आप 75% लिख दें डायरेक्ट, उससे भी आंसर आ जाएगा, मैं दिखा दूंगा आपको। ये होगा 25 बाई 100 इंटू मार्क्ड प्राइस बराबर 1200, twenty five one twenty, twenty five four hundred. तो क्या होगा मार्क्ड प्राइस, इसको एक्स लिख सकते हैं या एम पी लिख के हम काम चला रहे हैं, बटे 1 minus M P by four बराबर 1200। चार और एक का आप चाहें तो जो आप ट्रेडिशनल वे से करते हैं कर लीजिए। चार M P minus M P is equal to बारह सौ, चार एम पी में एम पी क्या कितना थ्री एम पी, बाई फोर बराबर बारह सौ। मतलब क्या है, सेवेंटी फाइव परसेंट में बेचा है वो, तो चार टुकड़ों में तीन टुकड़ा लिया, वो एक टुकड़ा को माफ़ कर दिया, माफ़ किया क्या, डिस्काउंट दिया, तब भी फ़ायदा हुआ होगा। तो एमपी निकालेंगे, कैसे निकलेगा, बारह सौ गुना चार बाई तीन, तीन चौक बारह, चार सौ, दैट इज़ कितना आया, सोलह सौ। तो मार्क्ड प्राइस हो गया सिक्सटीन हंड्रेड। खुद बोलिए, सोलह सौ के अगर हम चार टुकड़े करें, चार सौ, चार सौ, चार सौ, चार सौ, तीन टुकड़ा लिया होगा बारह सौ रुपये, वही ट्वेंटी फाइव परसेंट मतलब सौ में पच्चीस छोड़ा तो सेवेंटी फाइव लिया, तो सोलह सौ में बारह सौ लिया, कितना, चार सौ छोड़ दिया, क्योंकि चार टुकड़ों में बांट के, देखिए ना, चार टुकड़ों में बांट के तीन टुकड़ा लिया। डायरेक्टली आप कर सकते हैं seventy five percent of marked price is equal to बारह सौ, ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा seventy five, twenty five four hundred, three x by four same आ रहा है। समझ गए? अगर ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट होता तो कितना लिया होता, एटी परसेंट। तो इस तरीके से marked price, sale selling price वगैरह का हम लोग क्वेश्चंस में इस तरह से डील करते हैं इन चीज़ों को। आई थिंक आपको समझ आया होगा। आपको कैसा लगता है आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएं। आ, आप बहुत छोटे बच्चे होंगे, शायद क्लास सिक्स में पढ़ रहे हैं, तो आई डोंट थिंक कि आप बहुत ज़्यादा, लेकिन आप अपने अम्मी अब्बा को ज़रूर शेयर करें, वो उनसे शेयर करें बातों को, वो आपको मदद करेंगे फीडबैक देने में। और पढ़ेंगे तो आप ही, लेकिन वो लोग आपकी मदद कर देंगे कि आपको जो समझ आ रहा है वो किस तरीके से आप कमेंट में लिखें, जिससे हमें भी समझ आए कि आपको समझ आ रहा है कि नहीं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.